हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं लेकर आई हूँ ड्राई करेले की ये सब्ज़ी, जो कि बनने में बहुत ही अच्छी बनती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। करेला खाने में कड़वा होता है, लेकिन जब आप इस तरह से बनाएंगे तो ये बिल्कुल भी कड़वी नहीं लगेगी। तो चलिए शुरू करते हैं इस मज़ेदार सी और सिंपल सी रेसिपी को बनाना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। इसके लिए मैंने यहाँ पर आधा किलो मीडियम साइज़ का करेला लिया है, तो आप चाहे तो बड़ा या छोटा करेला भी ले सकते हैं। तो इसके दोनों साइड के जो पॉइंट है उसको हम कट कर लेंगे। आप चाहे तो ऊपर का जो कांटेदार हिस्सा है उसे भी आप छुरी से निकाल सकते हैं। मैं नहीं निकालती हूँ, तो मैं इस तरह से इसको पतले पतले स्लाइस में कट कर रही हूँ। ये करेले में बहुत ज़्यादा बीज नहीं है, सॉफ्ट है, और अगर मोटे बीज है तो उसे निकाल कर अलग कर लेंगे। तो इस तरह से मैंने मीडियम साइज़ में इसे गोल गोल राउंड में कट कर लेना है। और इसमें जो मोटे वाले एक दो बीज निकले थे उसे मैंने अलग कर दिया है। और ये देखिए मैंने सारे को इस तरह से गोल गोल कट कर लिया है। और ये देखिए बिल्कुल भी सॉफ्ट वाले करेले हैं, इसमें बीज बिल्कुल भी मोटे नहीं हैं। बहुत से लोगों को करेले का कड़वापन पसंद होता है, लेकिन ज़्यादातर लोगों को इसका कड़वापन पसंद नहीं होता है। तो अब हम इसका कड़वापन बिल्कुल भी निकल जाए तो इसके लिए हम इसमें लगाएंगे नमक। तो मैंने इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक चम्मच नमक। नमक को हम मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरीके से मिक्स करके इसे हम आधे से एक घंटे के लिए छोड़ देंगे। जैसे ही हम इसमें नमक लगाएंगे सब्ज़ी अपना पानी छोड़ना शुरू कर देगी। तो मैंने इसको इस तरह से आधे घंटे के लिए छोड़ दिया है और जो करेला है पानी छोड़ना शुरू कर दी है। तो हम इसे इस तरह से हाथों की मदद से दबा दबा के इसका जो पानी निकल रहा है उसको अच्छी तरीके से निकाल लेंगे। करेला हमारी सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। डायबिटीज़ वालों को तो ये करेला खाने के लिए कहा जाता है, इसका जूस पीने के लिए कहा जाता है। तो देखिए इन करेले में से मैंने जो इसका पानी था वो बिल्कुल भी निकाल लिया है और इसको हम कर लेंगे डिस्कार्ड। तो ये करेला हमारा तैयार है अब फ्राई करने के लिए। बिल्कुल भी ड्राई है। तो करेले को तो मैंने पहले ही वॉश कर लिया था। यहाँ पर मैंने तेल ले लिया है, इसे हम डीप फ्राई करेंगे। तेल गर्म हो चुका है और अब हम इसको करेले को ऐड कर लेंगे। आप चाहे तो इसे शैलो फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन उसमें आपको टाइम लग जाएगा और डीप फ्राई करने से ये बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाते हैं। तो इसको इस तरह से अलट पलट के हम हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। लो फ्लेम नहीं रखना है, वरना जो सब्जियां है सारा तेल एब्जॉर्ब कर लेगी। तो इस तरह से अलट पलट के मैंने हाई फ्लेम पे इसे फ्राई कर लिया है। और अब इसे देखिए इस इतना ही फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा इसे जलाना नहीं है क्योंकि बाद में भी हमें इसे पकाना है। तो इसे मैंने फ्राई कर लिया है और अब इसका जो तेल है एक्स्ट्रा उसे निकाल लेंगे और सारी सब्जियों को एक प्लेट में रख लेंगे। और अब इसी तेल में हम प्याज को भी फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने चार बड़े प्याज लिया है और इसको इस तरह से स्लाइस में कट कर लिया है। प्याज को भी इस तरह से ये डीप फ्राई कर लेंगे और इसे बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस हल्का सा इसका कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेंगे। फ्लेम को यहाँ पर मैंने हाई रखा है। प्याज को इसी तरीके से हिलाते हुए फ्राई कर लेंगे और देखिए इसका बहुत ज़्यादा कलर चेंज नहीं हुआ है, एकदम गोल्डन कलर नहीं हुआ है, बस थोड़ा सा पिंकिश कलर हो गया है और ये प्याज सॉफ्ट हो गई है। और बस इसका जो एक्स्ट्रा तेल है उसे निकाल लेंगे और इसको भी हम निकाल के प्लेट में रख लेंगे। बस अब मैंने तेल जो था एक्स्ट्रा उसे निकाल लिया है। यहाँ पर बस एक चम्मच के इतना तेल होगा। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच ज़ीरा और डाल देंगे आधा चम्मच सौंफ। सौंफ डाल के इसे बनाकर देखना, इसका जो टेस्ट है बहुत ही ज़बरदस्त आएगा। उसके बाद एक चौथाई चम्मच यहाँ पर मैंने मेथी डाल दिया है और आधी छोटी चम्मच इसमें मैंने कलौंजी डाल दिया है। इसको आधे मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पर मैंने एक टमाटर बारीक बारीक चॉप करके ऐड कर लिया है और इसको मिला लेंगे। और उसके बाद यहाँ पर मैं डाल रही हूँ हरी मिर्ची तीन से चार बारीक बारीक काट कर ऐड कर रही हूँ। तो ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें कुछ पाउडर मसाले ऐड कर लेंगे। तो सबसे पहले इसमें जा रहा है एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है। आधी चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर और साथ ही साथ इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच धनिया पाउडर। इसमें अब तक मैंने जो भी मसाले डाले हैं सारे बेसिक मसाले हैं। उसके बाद इसमें हम आधा चम्मच नमक ऐड कर रहे हैं। नमक हमने पहले से ऐड किया हुआ है तो उस हिसाब से एडजस्ट करते हुए आप इसे ऐड करना। मिला लेंगे और टमाटर देखिए मैश हो गया है और उसके बाद हम इसमें ऐड कर लेंगे एक चम्मच से डेढ़ चम्मच तक Amchur pwdr. तो सारा खेल जो है ये Amchur pwdr का ही है। इसमें जो इसका टेस्ट आता है ना वो बहुत ही ज़बरदस्त आता है। तो अगर आपके पास Amchur pwdr नहीं है तो जो कच्ची कैरी होती है उससे भी आप चॉप करके ऐड कर सकते हैं। सारे मसाले को मैंने एक से दो मिनट के लिए अच्छे से पका लिया है और उसके बाद अब ये फ्राई किया हुआ करेला हम ऐड कर लेंगे। इसे मिला लेंगे। साथ ही साथ हमने जो प्याज को फ्राई करके रखा था उसे भी ऐड कर देंगे। मिला लेंगे अच्छी तरीके से, मसालों में से कोट कर लेंगे। और यहाँ पर फ्लेम को मैंने मीडियम रखा है। तो मसाले में इसी तरीके से इसको कोट करते हुए, इसी तरीके से चलाते हुए हमें इसे ये पका लेना है। तो देखिए सब्जियाँ है ना थोड़ा थोड़ा मॉइस्चर छोड़ने लगी है। अब इसे इसी तरीके से हिलाते हुए पाँच से छः मिनट के लिए मैंने अच्छे से पका लिया है इसे। और ये देखिए तेल जब सेपरेट होने लगे तो ये समझ लीजिएगा हो गया है। तो हमारी डिश अब तैयार है सर्व करने के लिए। तो फ्रेंड्स इस तरीके से इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखना। I am sure आपको बहुत ही मज़ा आएगा ये रेसिपी खाने के बाद। तो आज की मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करना ना भूलें और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में।